अनुपमा की आने वाल एपिसोड में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। दरसल सीरियल में पाकी आदिक का ड्रामा तो चल ही रहा है। लेकिन इस बीच अब शूती की भी एंट्री होने वाली है। लेटेस अपिसोड में आदिक को इशानी की तवियत के बारे में पता चल जाता है और वो शाह हाउस आ जाता है। इशानी को लेकर पाकी और आदिक में भीशड घमस्तान होता है। इसमें वनराज, तोशोवार अनुपमा सभी कूद पड़ते हैं। आदिक इशानी को अपने लेकिन वनराज उल्टा पाकी को ही सुना देता है। वो पूछता है कि तो मादिक की हरकतों और प्रतिक्रियाओं को च्रिगर करती थी। पाकी कहती है कि ये बाबुजी की वज़े से हुआ है जबकि वनराज उसे काफी बाते सुनाने लगता है। लेकिन इस सब के पहले घ कर में हल्दी का फंक्शन होता है जिसमें सभी जूंगते नाश्ते हैं और इस बीच अनुज अनुपमा के लिए गज्रा लेकर आता है और कहता है कि अगर तुम इससे लगाओगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा वहीं हल्दी के फंक्शन के दौरान अनुज और अगिशारी लोगों को ही सच्चा प्यार मिलता है और अगर प्यार सच्चा नहीं है तो व्यक्ति के स्थिती मेरे जैसी हो जाती है वो कहता है कि आपका प्यार सच्चा है और यहां हर कोई जानता है कि अनुज और अनुपमा एक दूसरे के बिना अधूरे हैं वो अनुज पर अनुप्पा को इसके बारे में सोचने के लिए कहता है और फिर वहां से चला जाता है अब ये देखना दिल्सस होगा कि क्या अनुच शोती से अपनी शादी तोड़ने का अलान करेगा या फिर अनुप्पा के साथ दूरिया ऐसे ही कायम रहेगी